वालकम बैक दोस्तों मैंने नाव रूपा हूँ और आप सभी कसा आप करता हूँ हमारे यूटूब चैनल में आज मैं बात करने वाला हॉंडा की तरफ से पहली 110cc बाइक जो की बीचिक्स मॉडल में लॉंच हुए हॉंडा ड्रीम CD110 के बारे में इसमें क्या फीचर है क्या प्राइजिंग है और क्या नया आड़ों देखने को मिलता बीचिक्स वाले मॉडल में पहुँ सारे अपडेट आपको इस गाड़ी में देखने को मिलेगे सो फ्रेंड्स अगर मैं बात कुरू हॉंडा CD110 ड्रीम की तो यह बीचिक्स मॉडल में लॉंच हो चुकी इसकी प्राइस थोड़ी हाई है लेकिन फीचर भी आपको नय नय देखने को मिलता है अब हुername आपको इसमेर फींचन नहीं किया है कमपणी ने लेकिशप इसके इंजर में आपको और फीलटर भी देखने को मिलेगा देखने का vaporर है फिललब यह टॉर्ट में देखने दिधाइन नहीं है लेकिन आपको को आपको ज्जादा पावरफुल और ज्यादा फिल power figure के उपर पूरा confirm नहीं बता सकते है लेकिन हाँ most probably जो BS4 model है वो उसकी करीब करीब ही होने वाला है बात करें आप इसमें add-on क्या देखने को मिलता है जो कि इस गाड़ी को highlight बनाता है BS4 की comparison में पहली चीज इस गाड़ी में आपको देखने को मिलता है इसका starter button yes starter button में आपको देखने को मिलता है kill switch जैसे कि आपने honda SP125 में देखा था सेम वैसा ही function आपको CD 110 BS6 वाले model में देखने को मिलेगा जो कि again first in the segment आप बहु सकते है second feature की बात को जो इसमें inclusion हुआ है इस गाड़ी में इस AC generator वाला आपको इसमें starter देखने को मिलता है that means इसमें आपको starter motor नहीं देखने को मिलेगा जैसी honda की दूसरी गाड़िया है वैसी ही आपको इसमें देखने को मिलता है which is again first in the segment कोई भी दूसरी गाड़िया नहीं provide करती है इस type की feature जो की honda provide कर रही है जिससे आपका गाड़ी जो है silent start होगा और power भी जादर consumption नहीं करेगा मैं इसकी third highlighting feature की बात करूँ वो है इस गाड़ी का headlight yes पहले जो headlight था वो AC पे work करता था है alternate current पे work करता था लेकिन आप BS6 वाले model में आपको मिल लेगा DC current के through इसका जो headlight work करेगा that means जो flickering होता है headlight में वो चीज नहीं होगी इस वाले variant में apart from that इस गाड़ी के design में कोई भी बदलाव नहीं हुआ है एक color combination आपको कुछ देखने को मिलेगा plus इस गाड़ी का जो design हो पूरा कपूर कमेंटर segment का design है जादो कुछ आप expect ना कर इस गाड़ी में बहुत millimistic गाड़ी है जो instrumentation है वो आपको analog देखने को मिलता है और इसमें आपको engine malfunction का भी light देखने को मिलेगा आड़ी का design काफी millimistic है और जो इसके wheel से वो आपको alloy wheels देखने को मिलता है silver color में देखने को मिलता है सेट अप डिस बेक का सेट अप नहीं है फ्रेंट में आपको 130 mm को पीछी 130 mm को आपको drum brake देखने को मिलता है जो कि कौन भी ब्रेक सिस्टम पर वक करता है बात करें आप इसकी में चीच की प्राइजिंग क्या रखी कंपनी ने इसकी प्राइजिंग रखी कंपनी ने 62,729 रूपीज यह एक श्रूम हाइदरावाद का प्राइज है डिफरेंट डिफरेंट जगे पर अलगलग प्राइज हो सकता है BS4 से 13,695 रूपे मतलब 13,695 रूपेज तो जादा पे करना पड़ता BS4 कि अपर रिटर्ण में लेकिन बहुत सारी चीजे नहीं आपको देखने को मिलते है इस गाड़ी का प्राइज इतना बड़ा हुआ है सिर्फ प्यूल इंजिक्शन होता है तो शायद पाच या चार या पाच हजार रूपे बढ़ता है इस गाड़ी में आपको वारंटी देखने को मिलते है तो वह सारे इंक्लूजन करके इसका प्राइज इतना हो जाता है मेरी इसाब से काफी अच्छा वेल्यू फर मनी बन जाती है और बहुत साही चीजह है फस्ट इन्दा सेग्मेंट आपको देखने को मिलता है आप लोग कहा रहा है इस गाड़ी को क्या सूचते कि इससे जाधा कुछ और अपडेट होना चीए था तो प्लीज आप कमेंट करके जरूर बता सकते है इस गाड़ी की जब भी स्पेसिफिकेशन लाँच होगी तुरंद की तुरंद आपको बता दूँगा इस चैनल को सब अपडेट के बारे में जो भी चीए मैं बताता हूँगा इस वीडियो में अगर ये वीडियो अच्छल है तो प्लीज लाइक करना और अच्छले तो प्लीज शेयर करना और इस गाड़ी से लेटेट कोई भी सवाल हो तो प्लीज ये जो इंस्ट्राइम को जो फॉलोग करे विदिन टोटी फराव विदिन फॉर्टी टार्स अपने मेसेज के तो में रिप्लाइदे दूंगा तिल देन बाई एंचाओ